आनी की शुरुवात होती है एक जू से जहां कुछ शिकारियों ने घुस कर एक शेर का बिच्चा चुरा लिया उस बच्चे को पिंजरे में कैद करके एक हवाई जहाज में ले जाया जा रहा था इसके बाद हम एक 25 साल की लड़की एलमा को देखते हैं जो पियानिस्ट बनना चाहती है उसे जानवर भी बहुत पसंद थे एक दिन वो एक आईलेंड पर घूमने जा रही थी असल में ये आईलेंड उसके दादा का था उसके दादा ने उसे कई साल पहले गोद लिया था और अब उनकी मौत के बाद ये आईलेंड एलमा को विरासत में मिला है आईलेंड पर अंकर जो ने उसका स्वागत किया वहाँ पर एक बहुत सुन्दर सा घर था उसने फैसला किया कि वो आज की रात इसी आईलेंड पर गुजारेगी रात के समय अपने दादा की वीडियोस देखकर एलमा का दिल भराया एक वीडियो में उसके दादा ने बताया कि स्नो नाम की एक मादा भेडिया कुछ साल पहले न जाने कहां से इस आईलेंड पर आ गई थी और समय के साथ उन दोनों में गहरी दोस्ती हो गई दादा ने अलमा से कहा कि वो भी स्नो को ढून कर उससे दोस्ती कर ले उस रात शेर के बच्चे वाला प्लेन बेहत खराब मौसम की वज़े से उसी आईलेंड पर क्रैश हो गया क्रैश की आवाज सुनकर एलमा डर गई और उसने बाहर जाकर देखा लेकिन वो आईलेंड बहुत बड़ा था तो उसे कुछ नहीं मिला अगली सुभा चाल्स और एली नहम के दो नौजवान वहां आये उन्होंने स्नो को कैद करने के लिए जाल बचा दिया असल में वो भेडियों के पार्ट के मालिक थे और उसके लिए स्नो को पकड़ कर ले जाना चाते थे कुछ दिर बाद स्नो जाल में फस गई लेकिन अपनी सूज बूट से चाल्स और एली के आने से पहले ही वो जाल काटकर भाग निकली फिर वो तैरकर आइलेंड की दूसरी ओर जा पहुंची जहां उसकी मुलाकत एलमा से हुई पहले कर अलमा घबरा रही थी लेकिन फिर उसने अपने दादा की बात याद की और स्नो को पचकारने लगी कुछ देर बाद अलमा प्लीन क्रैश की जगा पर पहुंची खुश किसमती से शेर के बच्चे को कोई जोट नहीं पहुंची थी वो इन पक्षी के घुंसले में गिर गया था लेकिन पक्षी ने उसे नीचे धक्का दे दिया और इसके बाद वो सीधा जाकर एलमा की गोद में गिरा एलमा भी उसे अपने साथ घर ले आई उसी वक्त स्नो भी अपने छोटे बच्चे के साथ घर में आ गई गर में तीन त्यारे जानवर देखकर एलमा बहुत खुश थी उसने तुरंट अंकल जो को बुलाया लेकिन उन्होंने एलमा से कहा कि इन खतरनाख जानवरों को गर में रखना ठीक नहीं है तो मैं इन्हें जू वालों को दे देना चाहिए अंकल ने ये भी बताया कि शेर के बच्चे को ढूलते हुए जू के करमचारी वहां जरूर आएंगे और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही अगले दिन अनिमल कंट्रोल वाले वहां पहुँच गए वो जानती थी कि जू वाले कितने वेरहम होते हैं इसलिए उसने फैसला किया कि वो उन्हें जानवरों के बारे में कुछ नहीं बताएगी उसने जूट कह दिया कि उसने किसी शेर के बच्चे को नहीं देखा घर लाटकर उसने देखा कि स्नो अपने बच्चे के साथ साथ शेर की बच्चे को भी दूद पिला रही थी उसे बेहत खुशी हुई क्यूंकि अब स्नो दौनों बच्चो का खयाल रख़ रही थी जैसे जैसे दिन बीचते गए दूनों बच्चों में दोस्ती बढ़ती रही एलमा ने भेडिये के बच्चे का नाम जैक रखा और शेर के बच्चे का नाम ड्रीमर उधर अंकल जो कुछ चिंता थी कि ये जंगली जानवर एलमा को कोई नुकसान ना पहुचा दे लेकिन इसी तरह कुछ महीने गुजर गए और अब दोनों बच्चे थोड़े बड़े हो चुके थे एलमा उन्हें आईलेंड पर घुमाने ले जाती और अपने दादा की मन पसंद जगा पर उनके साथ खेलती भी थी बदकिस्मती से एक दिन जब एलमा पियानो के एक आडिशन के लिए गई थी तो पीछे से वो भेडिये के पार्क वाले आईलेंड पर घुज गए इस बार वो स्नो को कैद करके अपने साथ ले ही गए उधर एलमा का सिलेक्शन भी हो गया और वो बेहत खुश थी लेकिन ज उसे ही बच्चों का पेट भरना था इसलिए उसे ना चाहते हुए भी अपनी पियानिस्ट की नौकरी छोड़नी पड़ी एक दिन अंकल जो फिर से वहां आए और खुंखार जानवरों को अब तक वहां देखकर गुस्से से भर गए उसने अलमा से उसी वक्ट जानवरों क जू में बेजने को कहा लेकिन अलमा ने उन्हें समझाया कि उसके दादा की यही इच्छा थी कि वो जानवरों के साथ रहे और फिर जू में नजाने इन मासूमों पर कितने अत्याचार होंगे अखिरकार अंकल जो भी मान गए और एलमा को गले से लगा लिया अब उनका सा जानवरों को खाना खिलाने और उनका पूरा ख्यान रतने में जाता था अलमा को जैक और ड्रीमर से बहुत प्यार था और बदले में जानवर भी उस पर जान चिड़कते थे देखते ही देखते एक साल गुजर गया और अब दोनों जानवर बड़े हो गई थे अंकल जो श कश्ती में आइलेंड के नस्ती काई उन्हें देखकर जैक उनके पास जाने लगा जैसे ही अलमा में ये सब देखा वो जैक को रोपने के लिए भागी लेकिन वो एक पत्थर से ठकरा कर नीचे गिर गई और उसके सर में चोट लगने की वज़ह से वो उसी वक्त बेहोश भ कारते रहे लेकिन कोई नहीं आया जल्द ही रात हो गई और दोनों जानवर एलमा से सटकर बैठ गए उन्होंने पूरी रात जाकर एलमा को गर्मा लट दे अगली सुवा अंकल जो ने एलमा को कई बार कॉल की लेकिन कोई जवाब ना मिलने पर वो समझ गए कि कुछ तो ग करते देखा तो उन्हें अपनी इस हरकत पर बहुत बचतावा हुआ इसके बाद जब आलमा को हॉस्पिटल ले जाया गया तो डॉक्टर ने उन्हें बताया कि अगर जैक और ड्रीमर में उसे दर्माट ना दी होती तो शायद वो आज सिंदा ना होती उधर आनिमल कंट्रो वालों ने जैक को पगड़ कर ईलाए और चार्ल्स को सौंप दिया उन्हें एफसास हो गया कि जैक तो स्नो का ही बच्चा है वहीं ड्रीमर को एलन नाम के एक आदमी को बेच दिया गया जो एक जू चलाता था एलन बहुत बेरहम आदमी था जो अकसर अपने जानवरों को करता था लेकिन अपने बाप से बिल्कुल उल्टा उसका बेटा रैफा बहुत नरम दिल का था जल्द ही उसकी दोस्ती ड्रीमर से हो गई लेकिन कुछ ही दिनों में बेचारे ड्रीमर को कई नशीली दवाईयां देकर सरकस में कर्दब करने के लिए मजबूर किया जा था ड्रीमर ने अब तक की अपनी जिंदगी मज़ से आइलेंड पर गुजारी थी लेकिन इन पेरहम लोगों ने उस पर काफी पुरा असर डाला इसलिए राफा अक्सर उसके पास उसे शांत करने जाया करता उधर हॉस्पिटल में अलमा ने होश में आते ही चैक और ड्रीमर क के साथ उसे सब सच बता दिया जैसे ही अलमा हॉस्पिटल से बाहर आई वो सीधा अनिमल कंट्रोल के दफ्तर में पहुंची उसे पता चला कि जाक को तो भेडियों के पार्क में बेज दिया है और ड्रीमर को उन्होंने एक सरकस ग्रूप को दे दिया था यह सुनते ही वो से बार गई और ऑफिसर पर चलाने लगी लेकिन अंकल चू ने उसे शांत किया कुछ समय बाद एलमा ने एली को खून करके जैक के बारे में पूछा एली ने बताया कि जैक बहुत खुश है और यहां उसके कुछ दोस्त भी बन गए है इससे एलमा को थोड़ी तसल्ली मिल थी ड्रीमर जल्द ही स्टार लॉयन की नाम से मशूर हो गया एक दिन ड्रीमर का सरकस क्रूप भेडियों के पार्क के पास से गुशर रहा था और जैक ने तुरंत अपने बच्पन के दोस्त को पहचान लिया जैक अपनी सूज बूच से पिंजरे से बाहा निकल गया एली जब यह देखा तो वो समझ गया कि जैक बेहत समझदार है और वो जरूर कुछ ना कुछ टूंड रहा है चल्द ही जैक उस तक पहुच गया जिसे वो ढूंड रहा था उसने बड़ी चालाकी से ड्रीमर को भी पिंजरे से छोड़ा लिया इतने महीनों के बाद एक दूसरे से मिलने पर दोनों जम कर खेले जब एलन को ड्रीमर के भागने का पता चला तो उसने गुस्से में बेहोश करने वाली बंदूप निकाल ली उसके बेटे रैफा ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन लालची आलन ने उसकी एक ना सुनी हारकर रैफा भी ड्रीमर को सब कुछ बताया और कहा कि अनिमल कंट्रोल बाले दोनों जानवरों के पीछे पड़े हैं यह सुनकर आलमा घबरा गई लेकिन एली ने बताया कि उन्होंने जैक के शहीर में एक ट्रैकर फिट किया था जैक और ड्रीमर की आसली लोकेशन एक जंगल के आसपास थी अब आल जालन और रफा ने उन्हें देख लिया दालची आलन ने ड्रीमर पर अपनी ट्रैकुलाइजर गन से हमला कर दिया लेकिन उसी वक्त जैक बीच में आ गया और अपने दोस्त के बदले खुद गोली का शिकार हो गया बिचारा जैक तो उसी वक्त देहोश हो गया जबकि ड् आलमा भी एक ट्रैकर के जरिये उन तक पहुंच गए आलन ने उनसे कहा कि उसके पास तोई ट्रैकर वगेरा नहीं है और उना बाहर बेज दिया लेकिन समझदार रैफा ने बातरूम का वहाना बना कर एली और आलमा को सब सच बता दिया वो उने जंगल में ले ले गया जहां आखिर पार उन्हें ड्रीमर मिल गया इसके बाद ड्रीमर उन्हें जोपड़ी मिले गया जहां जैक आराम कर रहा था खुश किस्मती से उसे सही टाइम पर होश आ गया था लेकिन तब ही उन्हें पुलीस के आने का शक हुआ तो एल्मा ने दूनों जानवरों को खूफिया रास्ते से भगा दिया अब आइलेंट तक पहुँचने के लिए उन्हें सिर्फ एक नदी पार करनी थी उलीस से बचने का एक यही रास्ता था लेकिन वहाँ कोई कश्टी नहीं थी इसलिए सब को तैर कर ही जाना होगा जैक तो उसी वक्त फूर्ती से नदी में तैरने लगा लेकिन ड्रीमर बानी से डरता था एल्मा ने उसे हिम्मत देने की बहुत कोशिश की लेकिन ड्रीमर वापस जंगल की ओर मुड़ गया जैसे ही जैक और एल्मा तैर रहे थे उन्हें बंदूक चलने की आवाज सुनाई दी इसका मतलब ये था कि ड्रीमर अब इस दुनिया में नहीं रहा आईलेंड पर पहुँच कर एल्मा फूट फूट कर रोने लगी लेकिन ड्रीमर अचानक उसके सामने आ गया असल में वो जंगल में पुलीस वालों को भटकाने के लिए गया था उसे जिन्दा देख कर सभी खुशी से जूम उठे आखिर आल्मा ने जैक और ड्रीमर के लोटने की खुशी में पार्टी में पियानों बजाया अब उनका परिवार पूरा हो गया था अंत में आल्मा ने सब को अपने प्यारे जानवरों की कहानी बताई जिससे सभी लोगों के दिल भर आये और वो तीनों खुशी खुशी फिर से एक साथ रहने लगे